मंडे से लेकर फ्राइडे तक मेरी यही टेंशन रहती है कि मैं हस्बैंड को लंच में क्या दूं। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to Noor's kitchen daily life blog. मैं हूं इमराना, इमराना के ब्लॉग में आप सभी का वेलकम है। काबुली चना को कुकर में डालते हुए आप लोग भाग मत जाइएगा, स्किप मत करिएगा, क्योंकि यहाँ पे काबुली चने का छोला नहीं बन रहा है, बहुत yummy सा रेसिपी बनेगा। तो इसी तरह वीडियो पे बने रहिएगा। तो यहाँ पे मैंने काबुली चना को रात भर फूलने दे दी थी, या कुकर में डाल दी हूँ, पानी डाल दी हूँ, टेस्ट के मुताबिक नमक भी डाल दी हूँ। स्टेनर में यहाँ पे गरम मसाले, दालचीनी का टुकड़ा और चाय पत्ती छोला में कलर देने के लिए डाली हूँ। इस तरह से इसको लॉक करके और कुकर में डाल दूँगी तो ये आसानी से खड़े गरम मसाले और चाय पत्ती निकल भी जाएंगे और जो है अच्छा सा कलर भी आ जाएगा चना में। तो इसको पकने के लिए छोड़ दूँगी। तो यहाँ सिर्फ कुकर में पाँच वेसल होने देंगे, उसके बाद फ्लेम ऑफ कर देंगे। जब तक यहाँ पे कुछ कटिंग चॉपिंग कर लेते हैं इस छोला की रेसिपी के लिए। तो यहाँ पे मैंने तीन ग्रीन चिल्ली ली, इसको बारीक कट कर लिया है और बारीक सा लहसुन को भी कटिंग कर लेंगे, बारीक बारीक प्याज की भी कटिंग कर लेंगे। सेम उसी तरह शिमला मिर्च को भी बारीक बारीक कट कर लेंगे। यहाँ पे मैंने छिलका समेत चार लहसुन को कूट लिया है, क्योंकि इसको फ्राई करना है और तेल में डालेंगे तो ये फटने लगेगा, इसीलिए इसको थोड़ा कूट लिया है। यहाँ मैं चावल के आटे के लिए पानी डाल ली हूँ, तो एक प्याला भर के और थोड़ा सा खाली एक प्याला से पानी डाल दी हूँ। ठंडे पानी में ही एक चम्मच इसमें मैदा ऐड कर देना है और अच्छे से मिक्स कर देना है। थोड़ा सा सॉल्ट, एकदम थोड़ा सा सॉल्ट ऐड कर दी हूँ, थोड़ा सा जो चावल की रोटी में टेस्ट आ जाए। उसके बाद यहाँ पे पानी बॉइल्ड हो रहा है और इसी प्याला से एक प्याला जो है मैं आटा ली हूँ और इस तरह से किसी भी कलछी या लकड़ी के चम्मच से अच्छे से मिक्स कर देना है। तो इस तरह से आप जो एक एक का स्टेप फॉलो करेंगे तो आपका आटा अच्छे से गूँथ भी जाएगा और रोटी फटेगी भी नहीं। यहाँ हमारे छोला में भी अच्छा सा कलर आ गया है और अच्छा सा गल गया है। चना का पानी ड्रेन करने के बाद इसको एक खुले बर्तन में ऐड कर देंगे। ठंडा होने के बाद इसमें मसाले की कोटिंग कर देंगे, जिसमें हाफ टेबल स्पून में रेड चिली पाउडर और हाफ टेबल स्पून ही इसमें गरम मसाला जाएगा, एक टेबल स्पून इसमें मैदा जाएगा, थोड़ा सा और ले ली हूँ इसमें। और यहाँ पे दो टेबल स्पून करीब जाएगा कॉर्न फ्लावर, कॉर्न स्टार्च। और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। कम लगेगा तो थोड़ा सा और ऐड कर देंगे, एकदम ड्राई कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे सॉसेस बना लेंगे। तो यहाँ पे मैं एक टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर ली, उसके बाद एक टेबल स्पून इसमें टोमेटो सॉस, थोड़ा सा सॉल्ट और ये ब्लैक सॉस वन टेबल स्पून करीब। इसको मिक्स करके अच्छे से साइड कर देना है। ये हमारे सॉस रेडी है चना मसाला में जाने के लिए। काबुली चना को इन मसालों के साथ मैरिनेट करने के बाद मैं थोड़ी देर के लिए, कम से कम दस मिनट के लिए फ्रीजर में रख दी थी। उसके बाद यहाँ पे फ्राई कर रही हूँ। इससे बहुत अच्छा कोटिंग भी हो जाएगा और फ्राई बहुत अच्छे से हो जाएगा।
तो यहाँ धीरे धीरे करके चना फ्राई हो रहा है। जब तक मैं चना का मसाला बना लेती हूँ, सुबह में बहुत कम टाइम होता है हस्बैंड का लंच बनाने वक्त और वीडियो भी शूट करनी होता है तो बहुत लंबा टाइम लगता है। खैर यहाँ पे जो है मैं लहसुन डाल दी तेल में, दो टेबल स्पून करीब ऑयल में। उसके बाद ग्रीन चिल्ली और प्याज भी ऐड कर देना है, शिमला मिर्च, थोड़ा लहसुन जो सौटे हो जाएगा तब। उसके बाद इन सभी को थोड़ी देर के लिए इसका कच्चापन ख़त्म होने तक फ्राई कर लेना है और जो खड़ा लहसुन मैं कूटी थी इस तेल में ही फ्राई कर लेना है। इस फ्राई चने को आप ऐसे ही इंजॉय कर सकते हैं, ऊपर से ब्लैक सॉल्ट ऐड करके। अंदर से देखिए कितना सॉफ्ट, ऊपर से क्रंची है। सब्जियां यहाँ पे सॉफ्ट हो गई है। अब चना को डाल के इन सब्जियों के साथ चना को दो मिनट के लिए भून लेंगे। उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे जो सॉसेस हम लोग ने बना के रखा है और फ्लेम एकदम लो करके और अच्छे से मिक्स करने के बाद थोड़ा सा प्याला को धो के पानी ऐड करके इसको ढक कर सिर्फ पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पे पका लेना है। चना को पाँच मिनट ढककर मैं पका ली। yummy सा हमारा chilli chana रेडी है। इसको आप रोटी पराठा के साथ इंजॉय कर सकते हैं। मैं इसको खाऊंगी चावल की रोटी के साथ। तो ये चावल का आटा जो मैं गर्म पानी के साथ गूंदी थी, ठंडा होकर थोड़ा सख्त हो गया है, तो हल्का हल्का पानी का छींटा देकर इसको सॉफ्ट बना लेंगे और चिकना। तो यहाँ पे मैं इसका छोटा पोर्शन में ज़्यादा भी नहीं लेना है, ज़्यादा मोटा बनाना है तो ज़्यादा ले सकते हैं। मैं पतली पतली रोटी बनाऊंगी। तो नॉर्मल जो है यहाँ पे मैं लोई ली, उसका बेल के यहाँ पे आसानी से बेला जाता है, कोई हार्ड काम नहीं है। इस तरह से बेल कर मैं यहाँ पे जो है रोटी जो है तवा पे सेक ली। तो हल्का जो आप लो टू हाई फ्लेम करके बनाए, थोड़ा सा कड़क हो जाएगा तो पलटे, नहीं तो जो है अंदर कच्चा कच्चा रहता है। तो ये मेरी अम्मी गांव से है, तो अम्मी बहुत अच्छा से बना लेती है। मुझे बनाना नहीं आता था उतना अच्छा से, पर जो है मैं एक वीडियो देखी थी कि एक टेबल स्पून आप मैदा डाल दो, उसके बाद आटा गूंदो तो फटेगा नहीं। तो देखिए कितना अच्छा सा बना है और कितना सॉफ्ट है कि एक रोटी आप एक कौर में खा सकते हो, इतना सॉफ्ट ये रोटी बना है। और हस्बैंड का ये रोटी तो एकदम फेवरेट बना है, जब से वो ससुराल में जा जा कर खाने लगे हैं। मतलब अम्मी जब भी दावत देती है तो ये वाला रोटी का डिमांड करते हैं और मछली का, मछली के साथ ये रोटी बहुत शौक़ से खाते हैं। तो मैं आज हस्बैंड को लंच में दे रही हूँ चावल की रोटी, chilli chana और ये पीली जीरा राइस। इसको आप ऐसे ही खा सकते हैं, बहुत ही yummy लगता है और घी में बनेगा तो बहुत ही ज़बरदस्त लगता है। इस तरह से चेंज कर कर के मैं पूरे वीक हस्बैंड को न्यू न्यू डिश बना के देते रहती हूँ, तो वो बहुत शौक़ से घर का खाना खाते हैं। नहीं तो हस्बैंड लोग का क्या है, बाहर में yummy सा खाना मिल रहा है, पॉकेट में पैसा है, तो बाहर का ही खाना पसंद करते हैं, घर का नहीं। बोरिंग सा दाल चावल या भाजी रोटी दे दो तो, तो मैं इस तरह से देती हूँ तो बहुत शौक़ से खाते हैं और उस पैसे का कुछ अलग लेकर आते हैं। I hope मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। अल्लाह हाफिज़, सी you next vlog.